कि आप सभी उम्मीद है सभी लोग अच्छी होगे तो फ्रेंट्स में आज की इस वीडियो में आपको कराने वाला हूं सरदार पूर्स इनका इवन पर इचे जो आपके लिए इंपोर्टेंट है तो फ्रेंट्स एक अक्षा 11 के स्टुडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा मैं पूर्ण होने वाला है जीवन पर इचे तो फ्रेंट्स वीडियो के साथ लाश्ट तक बने रहीएगा चैनल पर जो भी इस फ्रेंट्स नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए जिससे फ्रेंट्स में अगली वीडियो को नोटिफिकेशन स्टार्ट करते हैं देखिए ये जीवन परिच है सरदार पूर्ण सिंग का सरदार पूर्ण सिंग का जन्म सम्ण 1888 में पाकिस्तान के एवटाबाद जिले के एक गाउं में हुआ था इनके पिता के नाम करतार सिंग भागर था इनके पिता एक सरकारी करमचारी थे इनका पालन पोशन इनकी माता की देखरेक में हुआ था पूर सिंग जी की प्रारमिक सिक्षा एवटबात में हुई थी इसके बाद इन्होंने रावल पिंडी से हाई स्कूल की प्रिक्षा उत्रुन की और लाहोर से इंटर्मीडियर्ट की प्रिक्षा त्रुन की इंटर्मीडियर्ट की बाद सन 1900 ए में रसाइन सास्त्र का ध्यान करने के लिए जापान चले गए और वहां इंपीरियल यूनिवरस्टी में तीन साल तक रसाइन सास्त्र का ध्यान किया इसी भी स्वामी रामतीर्थ के शिश्य हो गए इसके बाद यह धहरदून के इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टिटूट में 750 रुपे मासिक पर कैमिस्ट के फद पर निक्त हुए नौकरी छोड़ने के बाद ही है किरसी कार में लग गए इनका अंतिम समय बड़ी ही कटनाईयों से गुजरा सर 1931 इमें इनका दिहानत हो गया यह आपको इतना लिखना है इनकी जीवन परिचे में इसके बाद इनका सहतिक परिचे आप लिख दीजिए लेकिए सहतिक परिचे में लिखना है आपको सरदार पूर्ण सिंग जी हिंदी सहति में एक स्रेश्ट निवंदकार की रूप में प्रिशिद है इनों ने अपने मात्र 6 निवंदों के आधर पर ही सहति में अपना गौ कुमल भावनाओं से परिपून हैं उनकी निवंदों में मानफताबादी कल्यारकारी भावनाओं का समवेशन है यतना आपको लिखना है सहतिक परिचे में इसके बाद आप इनकी रचनाएं यानिकी कृतिया लिख दें इनकी मुखे 6 रचनाएं कौन कौन सी है दिखिए आ जीवन परिचे को कम्प्लीट कर दीजिएगा ठीक है तो यह था सरदार पूर सिंग का जीवन परिचे जो आपके लिए इंप्टेंट है इस बार के एक्जाम पेपर के लिए ठीक है तो फ्रेंट्स अमीद है मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अगर फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए फ्रेंट जहीं जभारत